Very good evening guys, मैं विवेक पांडे, स्वागत है इंडिया के number one educational channel WiFi study changing the way of learning now the part Unacademy. बहुत बहुत स्वागत है गाइस क्लास में। मेरा नाम है विवेक पांडे और मैं यहाँ पे लेके आया हूँ आपके डिमांड पे। आप लोगों ने बहुत सारे डिमांड आया था मेरे पास कि computer science की क्लास जो बंद हो चुकी थी सर, उसे फिर से स्टार्ट करता हूँ। गाइज वेट खत्म हुआ, वो क्लास स्टार्ट हो चुका है computer science एंड एप्लीकेशन की मास्टर क्लास। मैंने इसका नाम दिया है, इस क्लास का मैंने नाम दिया है मास्टर क्लास। वजह क्या है सर मास्टर क्लास का? वजह यह है कि एक, इस एक क्लास से computer science के जितनी भी एग्जामिनेशन हमारे देश में होती है, किसी स्टेट लेवल की भी एग्जामिनेशन होती है या फिर सेंट्रल लेवल की एग्जामिनेशन होती है, हर तरह का एग्जाम यहाँ पे हम कवर करेंगे। यानी इस क्लास में वो सारे एग्जाम जो computer science पे बेस्ड है, जो कहीं हमें अवेलेबल नहीं होता है कि सर computer science के स्टूडेंट तो हैं, चूंकि पोस्टेज बहुत कम होती है तो बहुत सारी जगह क्लासेस इसकी नहीं चलती है, लेकिन आपका फेवरेट वाईफाई स्टडी चैनल पे ये भी क्लास आपको प्रोवाइड की जाती है। तो गाइज आज से रोजाना शाम साढ़े छह बजे, याद रखिएगा एक टाइमिंग मैं आपको यहां पे बता दूं, रोजाना शाम साढ़े छह बजे आपके प्यारे wifistudy 2.0 पे आप 2.0 पे मैं ये क्लासेस रोजाना लेके आऊंगा, ठीक है। साढ़े छह से क्लास ये चलेगी, रोजाना ये क्लास चलेगी और मेरी इस क्लास की मकसद होगा कि हर दिन एक टॉपिक यहाँ पे हम डिस्कस करके जाएंगे, यानी एक क्लास करेंगे और एक टॉपिक को पूरा डिस्कस करके यहाँ पे जाएंगे गाइस। चलिए, आज चूंकि introduction class है तो मैं पूरी अपनी रणनीति में आपको आज डिस्कस कर लेता हूं कि आज इस क्लास को मैं कैसे लेके आगे बढ़ूंगा और आपको इस ये क्लास जो है कौन-कौन सा एग्जामिनेशन के लिए बेनिफिट होने वाला है। तो गाइज जैसे हर दिन मैं कहता हूं कि सबसे पहले इसे शेयर कर दो, अगर अभी तक शेयर नहीं किया, कॉपी लिंक को कॉपी कीजिए और पेस्ट कर दीजिए अपने सारे स्टडी ग्रुप में, अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है तो गाइज, तो just copy and paste in all our study group of this classes, ठीक है। चलिए बेहतरीन तरीके से स्टार्ट करते हैं। पहले अपनी मैं पूरी स्ट्रेटजी आपसे डिस्कस करता हूं, उसके बाद मैं टॉपिक की ओर बढ़ूंगा और ऐसे करके हर दिन साढ़े छह बजे शाम यहां पे हम लोग मिलेंगे और बेहतरीन एक टॉपिक, टॉपिक को पढ़ेंगे और फिर वो जो उससे रिलेटेड एमसीक्यूज करेंगे और हमारे एग्जाम के लिए वो बेनिफिशियल होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले सवाल यह आता है सर ये क्लास जो आप लेके आ रहे हैं कौन कौन से एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होगा? तो गाइज ये ये क्लास जो है वो बेनिफिशियल है किसके लिए? तो सबसे पहले मैं कह रहा हूं डी टी प्लस डी जो हमारा दिल्ली का एग्जाम होने वाला है, साथ में REET का पेपर राजस्थान में जो हमारा पेपर होने वाला है computer science का, और KVS का पेपर और STET का पेपर यानी बिहार STET का पेपर, जैसे कि जो आपको मालूम है कि कैंसिल हो चुका है, उन बच्चों को भी ये क्लास जो है बेनिफिट करने वाला है। क्योंकि अब हमारे पास दो तीन मंथ का समय मिल चुका है, अभी एग्जाम टल चुका है क्योंकि जो एग्जाम हुआ था वो कैंसिल हो चुका है। तो गाइज ये सारे बच्चे जो कहीं ना कहीं computer science के क्षेत्र में पीजीटी और टीजीटी की तैयारी करते हैं उनको और कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं, उसको ये क्लास आपको बेनिफिट करने वाला है, ठीक है।
तो सबसे पहले मैंने बता दिया DSSSB, REET, KVS और STET वाले बच्चे, साथ ही साथ एसओआईटी के बच्चे। आपको आपको मालूम है कि अभी आईबीपीएस आरआरबी की वैकेंसी आ चुकी है। आईबीपीएस का ऑलमोस्ट जून के मिड में फॉर्म फिलअप होगा। तो आरआरबी के तहत आपका होता है स्केल टू ऑफिशियल, और फिर आपका आएगा आईबीपीएस में एसओ ऑफिशियल, एसओआईटी का पोस्ट आएगा, एसओआईटी का पोस्ट आएगा, ठीक है। वो जो प्रोबेबली है दिसंबर जनवरी में उसका एग्जाम होता है, लेकिन अब आईबीपीएस का कैलेंडर स्टार्ट हो चुका है, तो एसओआईटी का भी प्रिपरेशन आप इससे कर सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएसएससी, कहने वाला यूपी में अभी है कि कंप्यूटर असिस्टेंट की वैकेंसी आई थी 2019 में, पेंडिंग है एग्जाम, तो वो एग्जाम वाले बच्चे भी यहाँ पे कवर कर सकते हैं जो कंप्यूटर असिस्टेंट की तैयारी कर रहे थे, ठीक है। साथ ही साथ अब मैं बात करता हूँ एचपीपीएससी में भी अभी है कि जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आई। Himachal Pradesh public service commission में आपका क्या हुआ, जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आई। जो हिमाचल के बच्चे होंगे उनको मालूम होगा, जो computer science के, क्योंकि आप ही लोग में से बच्चों ने मुझे इसके बारे में सर इसकी हम लोग हैं, हम लोग तैयारी करना चाहते हैं, तो आपके डिमांड में जैसे कहा जाता है ना कि वाईफाई स्टडी पूरा भारतवर्ष को कवर करता है, तो इसी ध्यान में रखते हुए एचपीपीएससी बच्चों वालों के लिए भी यहाँ पे क्लास, ये उनके लिए भी बेनिफिशियल है। साथ ही साथ आपका एमपीपीएससी वेपन में भी वैकेंसी आती है computer science से रिलेटेड, उन बच्चों के लिए भी बेनिफिशियल। मैं आगे बताता जाऊंगा कौन कौन से वैकेंसी है। जो एमपी के बच्चे होंगे उनको मालूम होगा, जो यूपी के बच्चे होंगे उनको मालूम होगा, जो एचपी के बच्चे होंगे वो मालूम होगा, और ये एग्जाम तो पूरा भारत को मालूम होगा, ठीक है। तो ये सारे हो गए। साथ ही साथ nta ugc net जो अभी एग्जाम होने वाला है ट्वेंटी टू, अब तो पोस्टपोन्डेड है अभी, तो nta ugc net का भी एग्जाम जो हर साल होता है, पूरे भारतवर्ष के बच्चे इसे दे सकते हैं, वो भी इसे क्लास को ज्वाइन कीजिएगा। आपको बेहतरीन तरीके से मैं यहाँ पे गाइड करूंगा और आपके एग्जाम क्रैक करने में मदद करूंगा। तो गाइस सबसे पहले मैंने आपको बता दिया कि ये जो क्लास है इन सारे बच्चों के लिए, और भी मैंने बहुत सारा नाम इसमें ये मैं वो वैकेंसी के नाम ले रहा हूं जो करंट अभी लाइनअप है। इसके बाद अगर लास्ट ईयर की मैं बात करूं तो आपको मालूम हुआ इसरो ने भी एक पेपर लिया था, अभी रिसेंटली निक का भी पेपर होने वाला है। तो ये सारे एग्जामिनेशन है जो मेरे पीएसयू सेक्टर में भी एग्जामिनेशन होते हैं, वो भी एग्जाम मैं यहाँ पे कवर करूंगा। थोड़ा सा सेशन लंबा चलेगा, लेकिन आपको यहाँ पे बेहतरीन तरीके से मैं आपको मदद करूंगा और आपको गाइड करूंगा कि एग्जाम हम कैसे क्रैक करते हैं, ठीक है। चलिए इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं, यानी इसीलिए मैंने इसका नाम दिया है मास्टर क्लास। तो गाइस ऐसे ऐसे सेक्टर में अगर आप तैयारी करते हैं तो आपको मदद जरूर मिलेगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे पॉइंट। अभी रिसेंट में वैकेंसी अपडेट आपको बता देता हूं। दूसरा पॉइंट यह आता है कि सर आपने जो बता दिया रिसेंट वैकेंसी अपडेट बताता हूं। डी ट्रिपल, ये चार टाइम एसएसबी हो गया, हटा देते हैं। DSSSB में थ्री थ्री फाइव नाइन vacancy आया था, टोटल थ्री थ्री फाइव नाइन था, जिसमें हजार के आसपास का computer science के लिए है। KVS का नंबर ऑफ पोस्ट अभी डिफाइन नहीं है, तो इसलिए मैंने शून्य लिख दिया। STET में लगभग लगभग सोलह सौ तिहत्तर कंप्यूटर टीचर की वैकेंसी थी और REET के तहत चौदह हजार छह सौ एक पोस्ट है जो अभी न्यूज में दिया गया है, ठीक है।
तो गाइज ये इतनी वैकेंसी है जो अभी लाइन अप है। इसके अलावे मेनी मोर मैंने लिख दिया। इसके अलावे भी मैंने हिमाचल के पोस्ट की मैंने डिटेलिंग नहीं दी, मैंने एमपी के डिटेलिंग नहीं दी, आ, मैंने यहाँ पे यूपी पोस्ट की डिटेलिंग नहीं दी, लेकिन यूपी में भी जो एक वैकेंसी आई है उसमें भी आपको यहाँ पे मदद मिलने वाला है। इसीलिए मैंने इस क्लास का नाम दिया है मास्टर क्लास। तो गाइज ये सारी वैकेंसी है जो लाइनअप है अभी। अगर आप टीचिंग के क्षेत्र में करियर बनाना चाहते हो, देखो मैं जहां तक मानता हूं ना, मैं भी computer science का स्टूडेंट रहा, तो मैं जहां तक मानता हूं computer science का स्टूडेंट हर फॉर्म अप्लाई करना चाहता है, जो भी उसकी बस ये इच्छा होती है कि सर मैं computer science से ग्रेजुएट हूं, मुझे computer science से रिलेटेड कोई भी गवर्नमेंट वैकेंसी, अगर कोई भी गवर्नमेंट जॉब अगर मेरे पास हो जाए तो अपने आप को मैं लकी समझूंगा और वो मेरे लिए बेनिफिशियल। तो होता है ना कि अपनी पढ़ाई को मैंने एग्जीक्यूट करा है। तो गाइज तो वहां पे किसी computer science स्टूडेंट को ये परहेज नहीं होता है कि सर नहीं सर ऐसा करते हैं कि हम टीचिंग का नहीं डालना है, मेरे को सिर्फ टेक्नीशियन डालना है, तो ऐसा नहीं होता है। हर बच्चे, और मैं सजेस्ट भी करता हूं कि भाई रहना वही है, पढ़ाई वही है, बस डिफिकल्टी ऑफ लेवल थोड़ा सा आगे पीछे होता है, तो क्यों ना भाई सारा फॉर्म अप्लाई किया जाए। तो मैं यहां आपको यह भी मार्गदर्शन करता रहूंगा कि बीच बीच में कितनी वैकेंसी हमारे computer science के इंडस्ट्री में आती रहती है। अभी वो रिसेंट जो आपके सामने मैंने अभी आपके सामने रख दिया कि पूरे भारतवर्ष की मैं बात करता हूं, मैंने सेंट्रल के बारे में डिस्कस करी, बहुत सारे स्टेट लेवल की भी इंडिविजुअल वैकेंसीज आती है। तो गाइज ये मेरे वैकेंसी अपडेट है जो अभी करंट ओपन है, और ऐसे में हर सेशन में मैं आपको अपडेट करता रहूंगा कि आपको कौन सा अप्लाई करना है, क्या किस सिम्टम्स क्या होंगे, सर्कमस्टांस क्या क्या है, ये सारा मैं डे बाय डे आपको लाइन अप करता रहूंगा। तो आप इसके लिए परेशान ना हो, बस आप आज से तैयार हो जाओ कि रोजाना शाम साढ़े छह बजे हमको विवेक पांडे सर के साथ देना है। सब मुझे पांडे सर ही कहते हैं। तो गाइस मुझे आप मेरे साथ रहना आपको यहाँ पे साढ़े छह बजे से बेहतरीन एक सेशन करने वाले हैं। हर दिन यहाँ पे एक सेशन करेंगे मंडे टू फ्राइडे, और इसके बाद सैटरडे को स्पेशल क्लास वगैरह भी हम प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये सारी जानकारी आप लोगों के पास नहीं होती, तो सारी जानकारी मैं यहाँ पे आपको डे बाय डे प्रोवाइड कराता रहूंगा, ठीक है। बस आपका काम ये है कि यहाँ अधिक से अधिक बच्चे जुड़ते रहें और ये सेशन में थोड़ा सा अधिक से अधिक स्टूडेंट जुड़ते रहें, जिसके मदद से ये सेशन को मैं और अट्रैक्टिव कर पाऊं। चलिए, तो ये तो हो गई वैकेंसी अपडेट। अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा पॉइंट आता है सर कि हम जितना भी एग्जाम देते हैं, जितना भी एग्जाम देते हैं सबका सिलेबस क्या क्या होता है। देखो यार, लगभग ना 70 टू 80% सिलेबस सबका कॉमन होता है, 70 टू 80% सिलेबस सबका कॉमन होता है, ठीक है। अगर आप बात करते हो तो कंप्यूटर को मैं तीन लेवल में डिवाइड करता हूं। लेवल वन होता है जिसको हम लोग कहते हैं बेसिक, ठीक है। लेवल टू होता है जिसमें थोड़ा सा आप मीडियम कह सकते हो, जो अभी हम लोग जिसमें आपका टीजीटी वगैरह आ जाता है, और उससे थोड़ा सा एडवांस है आपका गेट लेवल, ठीक है। तो ये तीन लेवल का कंप्यूटर हम लोग कहीं भी पढ़ते हैं। सबसे पहला बेसिक जो हर कोई पढ़ता है, आप किसी सब्जेक्ट से ग्रेजुएट हो, कोई भी सब्जेक्ट आपका है, ये पढ़ना सबको जरूरी है। जो computer science के स्टूडेंट हैं जो जाके असिस्टेंट का जॉब करते हैं, जूनियर असिस्टेंट का जॉब करते हैं, जूनियर इंजीनियर का जॉब करते हैं, वो इस कैटेगरी में आते हैं। और जो साइंटिस्ट वाला एग्जाम हम लोग अप्लाई करते हैं, या फिर आपका फिलोसफर वाला, या फिर मुझे आगे चल के रिसर्च वगैरह करना होता है या फिर मुझे एमटेक में करना होता है तो हम गेट के थ्रू जाते हैं। तो ये तीन लेवल है। तो इसी हिसाब से क्वेश्चन का लेवल भी तीन भाग में बांटा गया है। ये मैं डे बाय डे क्वेश्चन के माध्यम से दिखाता रहूंगा। जब मैं भी यहाँ पे क्वेश्चन करवाऊंगा मैं बता दिया करूंगा कि ये गेट का क्वेश्चन है, ये इसरो का क्वेश्चन है, ये आपका एमपीपीएससी का क्वेश्चन है। ये सारी चीजें मैं डे बाय डे क्लासेस में करवाता रहूंगा। तो बस आपको यहाँ पे बने रहना है। मैं आपको बता दिया हूं, ये दो जो लेवल होता है ये computer science स्टूडेंट के लिए होता है और ये जो होता है ये ऑल स्टूडेंट के लिए होता है। सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो जो computer science के स्टूडेंट है वो जरूर यहाँ पे समझेंगे। चलिए साथ ही साथ मैं बता दूं, जो यूनिवर्सिटीज के बच्चे हैं, जो यूनिवर्सिटीज के बच्चे हैं जो बीसीए, एमसीए, बीटेक, एमटेक करते हैं, उनको भी यहाँ पे क्लास पे बेनिफिट मिलने वाला है मेरे प्यारे बच्चों। तो ये रहा आपके बारे में। अब मुद्दा आता है सर कौन कौन सा टॉपिक मुझे यहाँ पे एप्लीकेशन में पढ़ना होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको यहाँ पे आपको थोड़ा सा बता दूं। चलिए सिलेबस, तो सबसे पहला computer system and architecture, architecture chapter भी हमें यहाँ पे पढ़ना होता है। दूसरा डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, ये भी हमें यहाँ पे पढ़ना है। तीसरा ऑपरेटिंग सिस्टम, चौथा ऑपरेटिंग सिस्टम का ही पार्ट है कंपाइलर डिजाइन। साथ ही साथ यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं डेटाबेस भी हमें यहाँ पे पढ़ना है। डेटाबेस के बाद मुझे यहाँ पे पढ़ना है वेब स्क्रिप्टिंग, वेब स्क्रिप्टिंग भी मुझे यहाँ पे डिस्कस करना है। साथ ही साथ आपको मल्टीमीडिया एंड टूल्स भी डिस्कस करना है मेरे प्यारे बच्चों। और, और मिसलेनियस एक सिलेबस रह गया, वो भी मैं डिस्कस कर देता हूँ यहाँ पे। गाइज यहाँ पे डेटा स्ट्रक्चर भी आपको पढ़ना है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इन सी पढ़ना है, सी प्लस प्लस पढ़ना है। आ, डेटा स्ट्रक्चर याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, इससे हर एग्जाम में क्वेश्चन आता है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इन जावा, ये बेसिक लैंग्वेज जो हर एग्जाम में पूछा जाता है। साथ ही वीवी, वीवी खासकर जो पूछा जाता है वो टीचिंग वाले एग्जाम में पूछा जाता है, बाकी रेस्ट में नहीं पूछा जाता है। ये टीचिंग वाले एग्जाम में मैक्सिमम पूछा जाता है। साथ ही साथ आपका मार्कअप लैंग्वेज आपको जैसे H T M L, X C M L, X M L और एस जी एम एल, तो एस जी एम एल ये सारे टॉपिक को भी हमको यहाँ पे जिक्र करना है, ये याद रखिएगा एस जी एम एल है, ठीक है। चलिए साथ ही साथ आपको डेटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग, ये भी पार्ट यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। इसके बाद मैंने मिसलेनियस भी लिख दिया, कुछ कुछ बेसिक से भी आता है वो भी मैंने डिस्कस कर दिया। तो बेसिक मैं एमसीक्यूज के माध्यम से मैं करवा दूंगा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो। तो गाइज ये हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो हमारे हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए ऑलमोस्ट सब इसी के आसपास ही रहता है, ठीक है, इसी के आसपास है थोड़ा बहुत, कुछ कुछ एक्सटेंडेड है, गेट का कुछ सिलेबस कुछ है एक्सटेंडेड है, तो वो भी मैं यहाँ पे ऐड करूंगा क्वेश्चंस के माध्यम से। तो गाइज याद रखिएगा इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। I hope so आपको समझ में आ गया हो। चलिए तो ये तो मैंने बता दिया एक कॉमन सिलेबस जो हर एग्जाम में आता है। अब आगे बढ़ते हैं, मैं एग्जाम दर एग्जाम, एग्जाम दर एग्जाम आपको बताता हूं कि कैसा एग्जाम का पैटर्न रहता है और क्या स्ट्रक्चर रहता है हमारे एग्जाम का जो हमें देना होता है। तो वन बाय वन, चूंकि आज इंट्रोडक्शन है तो सारा स्ट्रेटजी मैं आपसे डिस्कस कर दूंगा और इसके बाद मैं टॉपिक स्टार्ट कर दूंगा मेरे प्यारे बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरे पॉइंट पे आते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा आपका DSSSB वाले सेक्शन की। DSSSB का सिलेबस क्या होता है, ये दो सेक्शन में बटा हुआ है, सेक्शन वन एंड सेक्शन टू में बटा हुआ है। सेक्शन वन में क्या है, general awareness, general intelligence and reasoning ability, arithmetical numerical ability, Hindi English, Hindi language, English language and comprehensive and Hindi language का, ये सारे ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के यहाँ पे। और फिर आपका है सेक्शन टू जो आपका सब्जेक्ट ओरिएंटेड है, ठीक है, ये आपका सब्जेक्ट ओरिएंटेड है। तो याद रखिएगा ये है DSSSB की जो हमें एग्जाम देना है उसमें ऐसे करके कैटेगरी बनी हुई है, यानी दो सेक्शन है, ये कॉमन सेक्शन है जो सारे बच्चों के लिए देना, और ये वाला सेक्शन है जो सब्जेक्ट ओरिएंटेड है और जो हम वहां पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। आ, आपको अगर टीजीटी में आपके 100 मार्क्स के रहेंगे, पीजीटी में ये 200 मार्क्स के रहेंगे आपका सब्जेक्ट कंसर्न वाला, ये पॉइंट याद है। यहाँ पे टीजीटी का है और ये आपका पीजीटी का है, ठीक है। चलो तो ये यहाँ पे हो गया सब्जेक्ट की बात। बाकी सारे वो 20-20 मार्क्स के हैं, पांच सेक्शन है, twenty into twenty into five आपका 100 मार्क्स का वो हो गया और 100 मार्क्स का आपका ये सेक्शन टू होता है। तो गाइज मतलब आप कह सकते हैं यहाँ पे कि आपको मैक्सिमम जो सेक्शन है वो आपका सेक्शन टू ही है जो आपको क्वालिफाई करवाए। तो मेरे प्यारे बच्चों ये DSSSB के बारे में कहना है। दूसरा पॉइंट आता है KVS, KVS पीजीटी का। KVS पीजीटी ही मैंने यहाँ पे डिस्कस किया, इसका क्या सिलेबस है। तो गाइज आप इसके बारे में भी देखो, यहाँ पे जनरल इंग्लिश है 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स का आता है, जनरल हिंदी 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स का आता है, general knowledge and current affair 10 question 10 marks का आता है, रीजनिंग एबिलिटी 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स का, कंप्यूटर लिटरेसी फंडामेंटल कंप्यूटर जिसे हम लोग कहते हैं वो भी 10 नंबर का आता है, साथ ही साथ पेडागोजी भी यहाँ पे आता है। आपको मालूम है कि टीचिंग एग्जाम में पेडागोजी इंपॉर्टेंट पड़ता है, तो पेडागोजी भी आपको आते हैं 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स का, और फाइनली आपका 80 नंबर का जो क्वेश्चन है वो आपका सब्जेक्ट ओरिएंटेड है। तो गाइज ये KVS और KVS का प्रोबेबली है कि अब एक से डेढ़ मंथ के अंदर ये सारी क्लियरेंस हो जाएगा कि KVS का पेपर होने वाला कब है। अगर, अगर ये लॉकडाउन वगैरह नहीं होता तो अभी ही एग्जाम होने की पूरी संभावना थी। अगस्त सितंबर में इसका मतलब फॉर्म फिलअप होता, उसी आसपास इसका एग्जाम हो जाता है। अक्टूबर नवंबर, लास्ट टाइम शायद नवंबर या दिसंबर में पेपर हुआ है, उसी बीच में आपका भी ये हो जाता दिसंबर के आसपास, ठीक है। तो थोड़ा हो सकता है एक मंथ आगे पीछे, देखो यार कोई भी सेशन में रिसेशन आ सकता है, लेकिन टीचिंग इंडस्ट्री में नहीं आएगा। क्यों? गवर्नमेंट फॉरेन कंपनी से लोन लेके पढ़वाएगी बच्चों को, लेकिन पढ़वाएगी जरूर, ठीक है। इसलिए टीचिंग के क्षेत्र में वैकेंसीज आएगी, जो भी लाइनअप है वो रहेगी रहेगी, वो जाएगी नहीं। तो मेरे प्यारे बच्चों ये आपका KVS पीजीटी का सिलेबस है। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो लेके रख लो, ताकि आगे की क्लास में आपको दिक्कत ना हो और आप इस हिसाब से प्लानिंग कर सकें। चलिए तो ये तो हो गई KVS की बात। अब बात करते हैं तीसरा, एचपीएसएससी जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी है हिमाचल प्रदेश की मैं बात करूं, जो हिमाचल के बच्चे होंगे उनको मालूम होगा। तो यहाँ क्या है, जनरल नॉलेज है वो 25 क्वेश्चन है 25 मार्क्स का, और यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज है वो 60 क्वेश्चन है 60 मार्क्स का।
तो गाइज ये है आपका जनरल नॉलेज और कंप्यूटर नॉलेज जो यहाँ पे आपको मदद करने वाला है। तो हर स्टेट का अलग अलग अपनी स्ट्रैटेजी होती है। यहाँ के जनरल नॉलेज में आपको हिमाचल प्रदेश का भी जीके पढ़ना होगा। तो ये देखो यार, ये कॉमन है, किसी भी स्टेट लेवल का आप एग्जाम देते हो ना तो आपको कॉमन उस स्टेट का ना पढ़ना पड़ता है, उस स्टेट का आपको कॉमन एक पार्ट पढ़ना पड़ेगा, यानी कि उस उसी स्टेट का आपको एक जीके पर किसी भी स्टेट लेवल का आप एग्जाम दो, आप हिमाचल का दो, आप राजस्थान का दो, आप बिहार का दो, किसी स्टेट पे दो, तो आप ना जीके वहां का जरूर पढ़ लेना, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये आपका एचपीएसएससी बच्चों के लिए है जो यहाँ पे उसका सिलेबस है। चलिए साथ ही साथ मैं बता दूं, आईबीपीएस एसओआईटी जो रिसेंटली अब एक डेढ़ मंथ में इसका एग्जाम, दिसंबर में इसका एग्जाम होता है, उसकी क्या सिलेबस होते हैं। तो आईबीपीएस एसओआईटी क्या होता है, वो प्रीलिम्स और मेंस के फॉर्म में लेता है। तो प्रीलिम्स आपके सामने है, ये प्रीलिम्स का पेपर, आप जैसे प्रीलिम्स क्लियर करते हो, यहाँ पे वही रीजनिंग, बैंकिंग वाली रीजनिंग होती है, number of question fifty, number of marks fifty, duration forty. English होता है नंबर ऑफ क्वेश्चन फिफ्टी, नहीं नंबर ऑफ मार्क्स आपका ट्वेंटी फाइव ही होता है। और quantitative aptitude number of questions आपका फिफ्टी एंड नंबर ऑफ मार्क्स आपका फिफ्टी, टोटल आपका हो गया वन फिफ्टी और इधर हो गया वन ट्वेंटी, ठीक है। चलो तो ये चीजें यहाँ पे, तो ये आपका ड्यूरेशन प्रीलिम्स जो आता है आपका आपका फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स का आता है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। तो गाइज ये प्रीलिम्स हो गया। आप जैसे प्रीलिम्स क्वालिफाई करोगे आपको मेंस पे आना होगा। मेंस में क्या है, आपका प्रोफेशनल पेपर, आप computer science के स्टूडेंट हो, आपके computer science के सिर्फ वही पेपर देना होगा, यानी प्रीलिम्स कैसे भी करके अगर आप क्वालिफाई कर जाते हो तो देखो ये ऐसा पोस्ट है ना कि मेंस में क्वालिफाई करना यहाँ पे आसान हो जाता है अगर मैंने प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लिया। क्यों? क्योंकि यहाँ मात्र आपका अपना सब्जेक्ट है, आप इसके किंग हो, पिछला चार से पांच साल से आपने इसको पढ़ा है, आपने डिग्री करी है इसमें, तो आपको ये बेनिफिट मिल जाता है। तो गाइज इसका यही फंडा है, आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करो, जैसे आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हो उसके फिफ्टीन टाइम्स मेंस में स्विच किए जाते हैं, तो वहां पे आपको सिक्सटी क्वेश्चन देना है जो सिक्सटी मार्क्स के लिए आपको दिया जाता है फॉर प्रोफेशनल नॉलेज के। प्रोफेशनल नॉलेज क्या है, यानी कि आपका computer science का ही पेपर है। तो ये हो गया आपका आईबीपीएस एसओआईटी का। ऐसे तमाम सिलेबस है, मैं ये सारा तो यहाँ पे डिस्कस भी नहीं कर सकता, इतने सब वो आप ही मुझे बताओ, आप लोग हमें भेजते हो, ठीक, उस हिसाब से मैं यहाँ पे और डिस्कस करूंगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि मुझे जम्मू से आता है कि सर मेरा मेरे यहाँ पे कंप्यूटर असिस्टेंट की वैकेंसी आई लेकिन मुझे कहीं क्लास नहीं मिलता। बहुत सारे बच्चे मुझे आ, नॉर्थ ईस्ट से हमें मैसेज आता है कि सर सिक्किम से हूँ, यहाँ पे ऐसी वैकेंसी आई लेकिन मुझे कोई रिसोर्स नहीं मिल रहा है। मेरे पास उड़ीसा से आता है, केरल से आता है, ऐसे स्टेट लेवल की बहुत सारे एग्जामिनेशंस हैं जो एग्जाम तो होता है, नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होती है, इसलिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन इसके लिए क्लास स्टार्टअप नहीं कर पाता। क्यों भाई? क्योंकि वैकेंसी कम है तो कहाँ पे यहाँ पे रिसोर्स प्रोवाइड कर। लेकिन आपको मालूम है कि वाईफाई स्टडी एक ऐसा चैनल है जो अगर यहाँ पे दस भी वैकेंसी रहती है, आपको याद होगा कि आप लोगों अगर मुझे फॉलो करते होंगे तो मैंने यहाँ पे जब सबसे हम लोग जो क्लास स्टार्ट किए थे सबसे पहला computer science का, तो वो था आपका जूनियर इंजीनियर का जो रेलवे में आया हुआ था, और जूनियर इंजीनियर के मात्र वहां पे फोर्टी फाइव पोस्टेज थी, फिर भी हम लोगों ने क्लास कंडक्ट करवाई थी और पूरा थ्रू आउट हम लोगों ने क्लास कंडक्ट करवाई थी। तो गाइज हमारा पूरा प्रयास यही रहता है, हमारी पूरी ये शिद्दत होती है, हमारी पूरी ये चाहत होती है कि भारतवर्ष के हर बच्चे जो किसी भी स्ट्रीम में हो वो सफलता पाए। वो स्टेट लेवल की स्टेट लेवल की वैकेंसी आई, वो सेंट्रल लेवल की वैकेंसी आई, किसी लेवल की भी वैकेंसी आई, लेकिन वो क्रैक जरूर करे। तो ये ऐसा सब्जेक्ट था जिसकी क्लासेस बहुत ही कम, नहीं के बराबर है। अगर मैं देखता हूं वहां पे तो नहीं के बराबर क्लासेस मुझे यहाँ पे अवेलेबल होती है। तो गाइज, लेकिन आपको कहीं भटकना नहीं, आज से रोजाना शाम साढ़े छह बजे wifistudy 2.0 आपको ट्यून कर लेना है और बेहतरीन तरीके से यहाँ पे पढ़ाई करना है। आप मुझसे डिस्कस करोगे, आप मुझे, चूंकि आज सोशल मीडिया का जमाना है, आप मुझसे जुड़ो कि सर मुझे इस टाइप के कंटेंट चाहिए, मेरा ये एग्जाम है, मुझे ऐसे मैसेज आते रहते हैं स्टेट वाइज वाले। तो मैंने एक प्लेटफॉर्म ही यहाँ पे डिजाइन कर लिया है कि साढ़े छह बजे जो होगा मैं सारे computer science वाले बच्चों को दूंगा। यहाँ पे आप मुझे यहाँ पे मैसेज कीजिए कि मुझे इस टाइप्स के कंटेंट चाहिए, ऑन डिमांड यहाँ पे चलेगा। ये रहेगी प्लानिंग हमारी और बढ़िया से यहाँ पे तैयारी करेंगे computer science के लिए। चलिए अब मैं बताता हूँ, आप एक छोटी सी प्रॉब्लम में आप यहाँ पे एक छोटा सा एक डिस्कशन कर देता हूँ गाइस। ये तो इंट्रोडक्शन है, मैंने सारे एग्जाम के बारे में आपको बता दिया। अब थोड़ा सा मैं अपनी भी प्लानिंग बता देता हूँ कि सर आपकी प्लानिंग क्या होगी। तो गाइज मेरी प्लानिंग क्या होगी, मेरी ये यूट्यूब की क्लास है, साढ़े मेरी तीन यूट्यूब क्लास अभी भी चलती है, ठीक है। ग्यारह बजे चलता है आपका कंप्यूटर अवेयरनेस फॉर बैंकिंग के लिए। ये बेसिक कंप्यूटर है, अगर बेसिक कंप्यूटर पढ़ना चाहते हैं तो वाईफाई स्टडी बैंकिंग एग्जाम पे आ जाइए। यहाँ पे थ्रू आउट बेसिक टॉपिक चल रहा है। चैनल का नाम राइट डाउन कर लो, ग्यारह बजे कंप्यूटर अवेयरनेस फॉर बैंकिंग के लिए वाईफाई स्टडी बैंकिंग एग्जाम पे। शाम साढ़े छह बजे ये आपकी class computer science and application, ये आपका चैनल wifistudy 2.0 पे। और शाम पांच बजे इसी चैनल पे मैं लाता हूं basic computer for patwari and police, और यहां पे मैं बेसिक कंप्यूटर का एमसीक्यू सीरीज चला रहा हूं, और वो भी चैप्टर वाइज। हर तरह का चीज मैं करवा रहा हूं यार, हर तरह का चीज करवा रहा हूं, ऐसा नहीं कि कोई चीज मैं स्किप कर रहा हूं। हर तरह के यहाँ मैं टॉपिक पढ़ा देता हूँ बेसिक, यहाँ मैं बेसिक का टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, यहाँ बेसिक का मैं एमसीक्यूज करवा रहा हूँ। उसी तरह computer science एंड एप्लीकेशन का, computer science एप्लीकेशन का यहाँ पे मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ। तो अभी तो स्टार्ट किया हूँ, इसके भी मैं एमसीक्यू सीरीज के लिए। तो ये टाइम राइट डाउन कर लो कि रोजाना साढ़े छह बजे आपको पढ़ना है क्या, एडवांस computer science पढ़ना है और बेसिक कंप्यूटर, जिसको कहीं कहीं एग्जाम में बेसिक कंप्यूटर लिखा रहता है, कहीं कंप्यूटर अवेयरनेस लिखा होता है, कहीं कहीं कंप्यूटर नॉलेज भी लिखा होता है। तो ये तीनों आपको कहाँ मिलता है, ये आपको मेरी ये तीनों क्लास में आपको अवेलेबल हो जाएगा। और मैं यहाँ पे कहता हूँ कि आपको कोई कहीं और भटकने की आवश्यकता नहीं होगी, सारे कंटेंट मैं यहाँ पे प्रोवाइड कराऊंगा। अगर कुछ भी कंटेंट रह जाता आप मुझे मैसेज करना, अगला दिन मैं फिर वो, अगले दिन तो नहीं कह सकता, लेकिन फिर मैं प्लानिंग करके वो भी कंटेंट करवाऊंगा, क्योंकि ये क्लास अब मैं थ्रू आउट लेने वाला हूं। लेकिन ये क्लास कितनी लंबी चलेगी ये सब डिपेंड करता है आप पे। आप रेगुलर मेरे साथ यहाँ पे बने रहिएगा तो ये क्लास लगातार चलेगी और शानदार रूप से चलाऊंगा, ये मेरा कमिटमेंट है। चलिए साथ ही साथ मैं आपको बता दूं गाइस, Unacademy, जैसे आपको मालूम है wifi study part of Unacademy, तो Unacademy पे साढ़े सात बजे मैं स्पेशल क्लास लेके आता हूं, ठीक है। स्पेशल क्लास ये सारे बच्चों के लिए फ्री होता है, ये सारे बच्चों के लिए फ्री होता है। वैसे रात नौ बजे मेरी पेड कोर्स भी चल रही है, तो ये क्लास फ्री है सबके लिए साढ़े सात बजे। यहाँ मैं वेरियस कोर्स के लिए लाता हूँ, कभी आरपीएससी यानी बेसिक कंप्यूटर के लिए भी लाता हूँ, कभी बैंक के लिए भी होता है और कभी आपका टीईटी कैटेगरी के लिए होता है। तो ये मंडे से मैं अपने यहाँ पे सारा शेड्यूल बता दूंगा कि किस दिन आर बेसिक का होगा और किस दिन आपका computer science. लेकिन साढ़े सात बजे रोजाना मैं यहाँ पे आपको एक स्पेशल क्लास प्रोवाइड किया करूंगा। और रात नौ बजे हमारा आता है computer science का कोर्स है, जो अभी रनिंग कोर्स है, वो DSSSB और KVS का पेड कोर्स है जो ऑलरेडी रन कर रहा है आपका Unacademy प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। तो ये मैं इतनी अभी पांच क्लासेस मेरी है और फिर मैं और अभी क्लासेस बढ़ा रहा हूं, तो मैं आपको डे बाय डे अपडेट करता रहूंगा। तो ये सारा इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा कहां से, तो ये सारा टाइमिंग मेरा लिख लेना जहां पे मैं आपको कंटेंट प्रोवाइड करवाने वाला हूं। चलिए, छोटा सा कि सर Unacademy पे आपको करना कुछ नहीं है, जुड़ने के लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है, सबके मोबाइल में होना चाहिए Unacademy का लर्निंग ऐप, और सर्च करना है विवेक पांडे, मेरा नाम है जी विवेक पांडे, मुझे वहां पे सर्च कीजिए। अगर नहीं सर्च होता है तो मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपको मदद करूंगा। विवेक पांडे सर्च कीजिए और मुझे फॉलो कीजिए वहां पे। मेरे हमें फॉलो करने से क्या होगा, मेरी सारी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और उस हिसाब से मेरी सारी क्लासेस आप एक्सेस कर पाओगे। तो ये तरीका हर बच्चा, जितने भी बच्चे हर आपके मोबाइल में एक Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लो, उस हिसाब से हम लोग यहाँ पे सारी क्लासेस आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। चलिए, तो ये हो गई। तो गाइज ये इस तरह से हम लोग करेंगे। ये तो चलो Unacademy की न्यू बैच आ रही है बैंकिंग के लिए, तो जो बच्चे लेना चाहते हैं सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। साथ ही साथ मैं बता दूं गाइज, तो ये मेरी पूरी प्लानिंग रहेगी। रोजाना साढ़े छह बजे मैं यहाँ पे टॉपिक पढ़ाऊंगा। कल का जो टॉपिक मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, चूंकि हम लोग इससे पहले जो कर रहे थे डेटाबेस ही चल रहा था, तो मैं डेटाबेस ही स्टार्ट से स्टार्ट करूंगा, ठीक है। डेटाबेस मैं यहाँ पे स्टार्ट से स्टार्ट करूंगा और इसको एक एक टॉपिक मैं यहाँ पे कंप्लीट करके दूंगा जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। वन बाय वन टॉपिक मैं कंप्लीट करूंगा। सबसे पहले डेटाबेस स्टार्ट करूंगा और उसके बाद data structure and so on, फिर बीच में आप लोगों से बातें होती रहेगी, उस हिसाब से मैं टॉपिक को ही इनिशिएट करता रहूंगा। चूंकि डेटाबेस से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आता है, इसलिए मैं डेटाबेस स्टार्ट कर रहा हूँ। और लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्टार्ट किया था, कंप्लीट नहीं हो पाया था क्योंकि पहले पांच बजे क्लास चलती थी, तो कोई बात नहीं, फिर से स्टार्ट से स्टार्ट करेंगे, दो चार पांच दिन में सारा कवर हो जाएगा और फिर मैं इसको कंटिन्यू करता रहूंगा। अगर आपको हमसे किसी तरह का सवाल पूछना है, आज तो बस यही इंफॉर्मेशन है, किसी तरह का सवाल पूछना है तो ये मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, this is a Facebook page, Instagram और टेलीग्राम, मुझे यहाँ पे मैसेज कीजिए। मुझे यहाँ पे कि, आ, किसी भी तरह से आप मुझे यहाँ पे अपना आ, संग संदेश भेज सकते हैं और मुझसे वार्तालाप कर सकते हैं, हमसे बातचीत कर सकते हैं और अपने समस्याओं का समाधान ले सकते हैं गाइस। तो मैं अपने तजुर्बे से, अब मेरे पास जो भी है मैं सब आपको देने के लिए तैयार हूं और बेहतरीन माहौल रहेगा यहाँ पे। साढ़े छह बजे रोजाना हम लोग मिलने वाले हैं, बहुत मजेदार तरीके से पढ़ने वाले हैं। कल के, कल से हम लोग टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं, कल हमारा डेटाबेस स्टार्ट होने वाला है, तो तैयार होके आ जाइएगा, कॉपी पेन लेके आ जाइएगा, नोट्स बना बना के हम लोग पढ़ेंगे और बेहतरीन कंटेंट देने की जिम्मेदारी हमारी है। बस आपको करना यह है कि साढ़े छह बजे आपको मेरे साथ यहाँ पे मिलना है, साढ़े छह बजे आपको मेरे साथ यहाँ पे मिलना है और यहाँ पे बेहतरीन कंटेंट आपको मैं प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। चलिए, तो चूंकि आज इंट्रोडक्शन है तो मैंने अपनी स्ट्रेटजी बता दी। आना मत भूलिएगा, रोजाना शाम साढ़े छह बजे इसी चैनल पे wifistudy 2.0 पे computer science एंड एप्लीकेशन की बेहतरीन क्लासेस के लिए। अब बेहतरीन है या कैसे ये आप मुझे बताओगे कल से जब मेरे क्लासेस को करोगे गाइस। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, क्योंकि इंफॉर्मेशन आपसे मुझे शेयर करना। कल मिलते हैं और बेहतरीन तरीके से यहाँ पे क्लास स्टार्ट करते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए good luck, good bye and take care guys.